तो दोस्तों, अगर आपको position Relative और Position Absolute को लेकर काफ़ी कंफ्यूजन रहता है तो इस वीडियो को कंप्लीट देखने के बाद आपका ये कंफ्यूजन दूर होने वाला है। इस सिंपल डिज़ाइन को बनाकर हम सीखने वाले हैं Position Absolute और Position Relative. अगर आप अभी HTML CSS सीख रहे हो या सीख चुके हो लेकिन पोजीशंस वाले कंसेप्ट आपके क्लियर नहीं है तो गाइज आप सही वीडियो पर आए हो। सबसे पहले मैं यहाँ पर वी एस कोड में चलकर एक index dot H T M L की फ़ाइल बना लेता हूँ और एक फ़ाइल बना लेते हैं style dot C S S. H T M L की फ़ाइल में सबसे पहले बॉयलर प्लेट जनरेट कर, कर लेते हैं और CSS की फ़ाइल को लिंक कर देते हैं। जैसे आप यहाँ पर लिंक लिखेंगे तो यहाँ पर आपको सजेशन में शो हो जाएगा style dot C S S. यहाँ पर ऐसे समझते हैं, एक डिव बनाता हूँ और उसका नाम रखता हूँ मैं यहाँ पर फादर श्याम। ओके, ऐसे आपको सिंपल जल्दी समझ आ जाएगा। और इस डिव में मैं फोर चाइल्ड डिव बना लेता हूँ, first div, second div, third and fourth. और इसकी क्लास का नाम मैं रखने वाला हूँ चाइल्ड। चाइल्ड इसका कॉमन नेम है। और देखते हैं फादर, अगर हम अगर अभी हम देखें तो यहाँ पर एक फादर है श्याम मेन डिव और उसके फोर चाइल्ड हैं, तो इनके नाम डिफरेंस डिक्लेयर कर देते हैं। पहले का नाम मैं यहाँ पर रख देता हूँ Raju and second name Raja और थर्ड नेम पप्पू और फोर्थ चाइल्ड नेम डिक्लेरेशन रख देते हैं हम यहाँ पर नोना। तो ऐसे आपको जल्दी समझ आ जाएगा। यहाँ तक सिंपल है, ये फादर है मेन डिव और इसके फोर चाइल्ड डिव हैं। अब चलते हैं सिंपल CSS की तरफ। सबसे पहले मैं यहाँ पर CSS में आकर कॉल करता हूँ फादर श्याम को। ओके, तो अभी तो ये तो मेन डिव है, तो इसकी विड्थ मैं यहाँ पर रखने वाला हूँ थ्री हंड्रेड पी एक्स और हाइट की बात करते हैं तो हाइट भी मैं यहाँ पर इसकी थ्री हंड्रेड पी एक्स डिक्लेयर करने वाला हूँ। बैकग्राउंड कलर इसका रख लेते हैं हम यहाँ पर बैकग्राउंड कलर एक्वा। और मार्जिन की बात करते हैं तो इसको मार्जिन कर लेते हैं twenty two V H auto. Okay, अभी चलते हैं पहले चाइल्ड की तरफ, ठीक है ना। चाइल्ड हमने इसका कॉमन नेम दिया हुआ है तो इसको चाइल्ड को डिज़ाइन कर लेते हैं। सबसे पहले चाइल्ड और इसकी विड्थ रख लेते हैं हम यहाँ पर हंड्रेड पी एक्स विड्थ और हाइट भी same hundred P X. Okay, background colour इसका हम यहाँ पर डिक्लेयर कर देते हैं ग्रे ओके, तो अभी यहाँ पर हमारे पास चाइल्ड आ चुका है, लेकिन अभी हमें इसको अलग-अलग पोजीशन पर मूव कराना है। तो उसके लिए मुझको क्या करना होगा, सबसे पहले मैं जितने भी हमने डिफरेंस नाम डिक्लेयर किए हुए हैं तो उनको यहाँ पर कॉल करता हूँ। सबसे पहले राजू डॉट राजू, और इसको मैं लेफ़्ट में मूव करता हूँ 95 पी एक्स, और बॉटम से मूव करना है 250 पी एक्स, और इसका बॉर्डर डिक्लेयर कर देते हैं 5 P X solid white smoke, और इसका बॉर्डर रेडियस कर देते हैं 50%। तो यहाँ पर राजू का डिज़ाइन कंप्लीट हो चुका है। एंड सेकंड भी हमारा सेम रहने वाला है, लेकिन इसमें थोड़ा सा हमको क्या करना होगा, लेफ्ट में मूव कर देते हैं हम इसको 250 पी एक्स, और बॉटम से इसको कर लेते हैं 100 पी एक्स। बाकी ये हमारा सेम रहने वाला है बॉर्डर और बॉर्डर रेडियस। अभी चलते हैं थर्ड चाइल्ड, जिसका नाम है पप्पू, उसकी साइड, और उसको करते हैं हम राइट से 250 पी एक्स मूव और बॉटम से कर देते हैं 100 पी एक्स। और बॉर्डर की बात करते हैं तो बॉर्डर और बॉर्डर रेडियस सेम रहने वाला है। और लास्ट चाइल्ड जिसका नाम है नोना, उसको क्या करते हैं, उसको लेफ्ट से करते हैं 100 पी एक्स और टॉप से करते हैं 250 पी एक्स, और बॉर्डर और बॉर्डर रेडियस इसका भी सेम ही रहने वाला है। लेकिन अगर हम अभी देखें तो ये ना ही लेफ्ट में मूव हो रहे हैं ना ही ये राइट में मूव हो रहे हैं। तो इसका क्या रीज़न है? तो जैसे यहाँ पर इसके पास पेरेंट व्यू है फादर श्याम, अगर हम ऐसे समझें कि ये अपने फादर की कोई भी बात नहीं मान रहे हैं, इनके फादर ने इनको बोला है कि तुम लेफ्ट में मूव हो जाओ, तुम राइट में इतना मूव होना है, तुम्हें बॉटम से इतना मूव होना है, लेकिन ये जितने भी चारों बच्चे हैं ये अपने बाप की बात ज़रा भी नहीं मान रहे हैं। तो इसके बाद क्या करना होगा, इसके बाद पेरेंट के लिए एक प्रॉपर्टी आती है, फादर को एक प्रॉपर्टी का यूज़ करना होता है। वो क्या करता है, Position Relative, और वो Position Relative अपने लिए डिक्लेयर करता है। तो जैसे यहाँ पर फादर श्याम है, उसने अपने लिए प्रॉपर्टी का यूज़ किया है Position Relative, और चाइल्ड को वो पोजीशन डिक्लेयर करता है Position Absolute. और जैसे ही वो ये दोनों properties डिक्लेयर करता है तो चाइल्ड्स अपनी अपनी पोजीशन पर मूव हो जाते हैं, ठीक है ना। पहले ये चारों के चारों बच्चे अपने बाप की बात नहीं मान रहे थे, लेकिन जैसे ही उसने खुद को Position Relative डिक्लेयर किया और बच्चे की प्रॉपर्टी में उसने position relative sorry position absolute declare किया है, तो ये सब जितने भी चाइल्ड्स थे ये सब फादर की प्रॉपर्टी में अलग-अलग मूव हो चुके हैं। तो अगर हम सिंपल कॉन्टेक्स्ट देखते हैं तो जब एक मेन कंटेनर होता है और उसके चाइल्ड डिव, जो उसके चाइल्ड डिव होते हैं, हमें उसके पेरेंट के अकॉर्डिंग मूव करना होता है, तब हम Position Absolute और Position Relative का यूज़ करते हैं। तो I hope कि आपको कंसेप्ट समझ आया होगा। तो प्लीज़ गाइस चैनल को सब्सक्राइब कर दें और वीडियो को लाइक कर दें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।